नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आपका स्वागत है फ्रेंड्स आपकी अपने चैनल में और आज फ्रेंड्स में आपके साथ शेयर करने जारी उस वीडियो में सिर्फ 10 मिन्टों में दिखेगा असर काली मिर्च के 6 चमतकारी उपाए जोतिश विद्धा के नुसार और उस जोतिश शास्त्रों में काली मिर्च से सम्मदित अनेक ऐसे उपाए बताएं गए हैं जो आपके घर में उपस्तित नकरात्मक उर्जा को दूर कर सकरात्मक उर्जा का संचार करेगी आज हम आपको काली मिर्च से जुड़े 6 ऐसे उपाए बताने जा रहे हैं जिनका असर ब ग्रह का कारत वस्तु कहा गया है यदि किसी मनुष्य की ऊपर शनीदेव की ढईया या साड़े साती का प्रभाव हो तो उसे काले कपड़े में थोड़ी सी काली मिर्च और कुछ पैसे दान करने चाहिए इस उपाय से शनीदेव का प्रगोप शिगरी शांत हो जाता है ये एक सिद्ध उपाय है अगर आपको कोई कारे बनते बनते रुख जाता है अत्वा आपको कोई कारे लंबे समय से अटका हुआ है तो जोति शास्तर में इसका एक बहुती सरलसा उपाय है घर से बाहर निकलते समय घर के मुख्ये दौर पर काली मिर्च रखें तथा बाहर इसके उपर पैर रख कर जाएं परन्तु इस बात का ध्यान रखें कि काली मिर्च पे पैर रखने के तुरद बात या पुना घर में प्रवेश नहीं करना है इससे ये उपाय उल्टा भी पड़ सकता है तो फ्रेंट इस बात का आपो खास ध्यान रखना है यदि आप धनकी समस्य जासे परेशान है तो काली मिर्च के पांच दाने लें और उन्हें अपने सिर्पर से साथ बार वार लें इसके बाद किसी चोराय या किसी सुनसान इस्थान पे खड़े होकर चारों दिशाओं में चार दाने फैक दे इसके बाद पांचवे दाने को उपर आस्वान की और इसके बाद चोराय से पुनहा लोटते वक्त पीछे पलटकर ना देखें माना जाता है कि इस उपाय से अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं घर में बुरी शक्ति का यदि वास हो तो इसे दूर करने के लिए पांच ग्राम हींग पांच ग्राम काली मिर्च तथा पां एक हिस्से को सुबह के समय घर में जलाएं तथा दूसरे हिस्से को शाम के समय घर में जलाएं ऐसा करीब तीन दिन तक दोराएं इस उपाय से घर में लगी सारी बुरी नजर उतरती है तथा घर में वास कर रही बुरी शक्ति दूर होती है यदि आपके घर में अक्सर कोई न कोई बिमार रहने लगा है या घर में छोटी सी बात को लेकर भी बहुत बड़ा कलेश हो जाता है तो यह सब नकरात्मक उर्जा के कारण होता है जोति शास्तर में नकरात्मक उर्जा को दूर करने लिए बहुती सरर उपाय सुझाया गया है काली मिर्श के साथ से आठ दाने लें तथा उसे एक दिये में रखकर घर के किसी कौने में जला दें घर की सारी नकरात्मक उर्जा नश्ट हो जाएगी यदि आप किसी भी प्रकार के शनी दोस्टे पीडित हैं तो भोजन गरहन करने के दोरान भोजन में खाते समय आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हूँ फ्रेंड एक और नई महत पुंचानकारी के साथ जब तक के लिए आप हेल्थी रहें फिट रहें खुश रहें बाई बाई